I'll be very honest, मुझे परफॉर्मेंस पसंद नहीं आया।
दोस्तों India's best dancer season 4 में आज का एपिसोड टेलीकास्ट हो चुका है, जिसमें आज स्पेशल गेस्ट थे अनुराग बासु जी। तो वहीं आज सभी कंटेस्टेंट ने एलिमिनेशन से बचने के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन कुछ कंटेस्टेंट ने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया और जिसकी वजह से जजेस ने उनको बहुत ही कम स्कोर दिया। तो चलिए जानते हैं कि आखिर आज के एपिसोड में किस कंटेस्टेंट को कितना स्कोर मिला है और किसे मिला है सबसे कम स्कोर। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप सब इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि India's best dancer season 4 की कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। तो देखो दोस्तों, आज के एपिसोड में कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई था क्योंकि सभी कंटेस्टेंट को अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे करके जजेस से फुल स्कोर लेना था। तो इसीलिए आज सबसे पहले वैष्णवी और शिवांशु की जोड़ी ने परफॉर्मेंस दिया, जिस पर जजेस ने 24 स्कोर दिया। उसके बाद हर्ष केसरी और प्रतीक ने परफॉर्मेंस दिया, जिस पर जजेस ने 30 स्कोर दिया। जी हाँ, आज इनका परफॉर्मेंस अलग ही लेवल का था। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस हुआ अकीना और सुब्रनील का, जिस पर जजेस ने बहुत ही कम 23 स्कोर दिया। जी हाँ, अकीना का परफॉर्मेंस जजेस को आज पसंद नहीं आया और इसीलिए टेरेंस सर ने अकीना की क्लास भी लगाई। उसके बाद अमोस और कार्तिक ने अगला परफॉर्मेंस दिया, जिस पर जजेस ने 25 स्कोर दिया। जी हाँ, अमोस का भी परफॉर्मेंस आज कुछ खास नहीं हुआ और इसीलिए इनको भी कम स्कोर मिला है। तो वहीं अगला परफॉर्मेंस रोहन और आकाश ने दिया, जिस पर जजेस ने 29 स्कोर दिया। उसके बाद लास्ट परफॉर्मेंस हुआ चित्राक्षी और सौम्या का, जिस पर जजेस ने 30 स्कोर दिया। जी हाँ, चित्राक्षी ने इस बार बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस दिया, इसीलिए इस परफॉर्मेंस पर 30 स्कोर के साथ साथ स्टैंडिंग ओवेशन भी मिला। तो दोस्तों ओवरऑल सभी कंटेस्टेंट ने आज अच्छा परफॉर्मेंस दिया, लेकिन कुछ कंटेस्टेंट को बहुत ही कम स्कोर मिला है। वैसे आप सबको किस कंटेस्टेंट का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा लगा और जजेस ने जो स्कोर दिया है क्या वो फेयर है या अनफेयर है, comment करके आप हमें ज़रूर बताना। और ऐसी ही अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।